Hello guys, welcome back friends. जो आज का हमारा सेशन रहने वाला जीके के क्वेश्चन रहने वाले हैं, जो आज रहेंगे जीके ऑफ Jammu Kashmir से। सारे क्वेश्चन आप साथ साथ में करते रहें और अपना स्कोर बताते रहें आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। जो पहले की भी अपलोडेड वीडियोस हैं आप उन्हें भी देख सकते हो, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही बेनिफिशियल और स्कोरिंग रहने वाली है। वीडियो को अंतिम तक ज़रूर देखें ताकि आपको पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन क्वेश्चनों के रिकॉर्डिंग मिल पाए और आपके जो क्वेश्चन है आपको लर्न हो पाए। चलिए फ्रेंड, जो हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बात करी जा रही है। जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, which of the following is the part of Kashmir division for the administrative purpose. Administrative purpose के लिए कौन सी प्लेस है कश्मीर डिवीज़न की? कारगिल एंड पुंछ, जम्मू कश्मीर, सांबा एंड कठुआ या नन ऑफ दिस। इन चार में जो आप इसका सही आंसर फिल करोगे वो आपका रहेगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू और कश्मीर दोनों जो एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए कश्मीर और जम्मू डिवीज़न के दोनों के। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The mightiest river of J and K, Ravi, Sutlej, Chenab या इंदस। इन चार में आपका जो सही आंसर रहेगा mightiest river of J and K का। आप भी इनके आंसर साथ साथ में करते रहें और अपना स्कोर बताते रहें आपके इनमें से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। The mightiest river of J and K, इसका जो आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि चेनाब रिवर है जो माइटेस्ट रिवर है जम्मू जे एंड के का। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Area wise which is the largest district, इनमें से कौन सी डिस्ट्रिक्ट है जिसका सबसे लार्जेस्ट एरिया जम्मू एंड कश्मीर में? अनंतनाग, जम्मू, किश्तवाड़ या उधमपुर। इन चार में आपने बताना है सबसे बड़ा जो एरिया है इनमें से कौन सी डिस्ट्रिक्ट है। ठीक है, सबसे बड़ा जो आपका एरिया रहेगा वो हमारा ऑप्शन नंबर सी किश्तवाड़ का जो एरिया है वो सबसे लार्जेस्ट है। कितना इसका एरिया है? Seven seven three seven square kilometre इसका एरिया है। सेवन सेवन थ्री सेवन किश्तवाड़ का एरिया है, seven seven three seven square kilometre. उसके बाद बात करूं अनंतनाग का, अनंतनाग का कितना है फ्रेंड्स? Two nine one seven. Anantnag का रहेगा आपका टू नाइन वन सेवन, इसका रहेगा two nine one seven square kilometre रहेगा किसका? अनंतनाग का। उसके बाद नेक्स्ट बात करूं जो आपका जम्मू का रहेगा, जम्मू हमारी जो डिस्ट्रिक्ट है इसका रहेगा आपका एरिया three zero nine seven square kilometre, three zero nine seven इसका रहेगा। उसके बाद उधमपुर की बात करूं two three eight zero, two three eight zero square kilometre इनका एरिया रहेगा। इसे भी आप नोट कर लीजिए। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। How many members are elected for J and K assembly? J and K की असेंबली के लिए कितने मेंबर इलेक्ट किए जाते हैं? Eighty seven, 83, 107 या 117। इन चार में आपका जो सही और करेक्ट आंसर रहेगा वो आपका रहेगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 83। ठीक है, अब इसमें जो चार है वो विदड्रॉ हो गई हैं, लद्दाख और लेह वाली जो चार हमारी असेंबली की सीटें रहती थी। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, how many members are elected to Lok Sabha. Lok Sabha के लिए कितने मेंबर इलेक्ट होते हैं जे एंड के से? इधर आपका जो ऑप्शन नंबर आप फोर कर लीजिए, four member are elected to Lok Sabha from the J and K. इधर थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, जहाँ पे आप फोर फिल कर दीजिए, फोर आपका सही आंसर इसका रहेगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The national flower of India, India का नेशनल फ्लावर कौन सा है? इंडिया का आपका जो सिक्स्थ क्वेश्चन रहेगा, ऑप्शन दिए हुए हैं आपको रोज, मैरीगोल्ड, लोटस या morning glory. Lotus is the national flower of India, option number C is the correct answer. चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, आप भी साथ साथ में करते रहें और अपना स्कोर बताते रहें आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। ये रहा फ्रेंड्स आपका next question, the first month in India national calendar is called. जो इंडिया का नेशनल कैलेंडर है उसका जो फर्स्ट मंथ है वो कौन सा है? साका, भद्रा, कार्तिका या चैत्रा। इन चार में आपका जो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जो चैत्रा मंथ है वो इंडिया नेशनल कैलेंडर का फर्स्ट मंथ है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The first design of Indian tricolour was proposed by. जो इंडियन ट्राई कलर है वो फर्स्ट टाइम किसने डिजाइन किया था? लाला हरदयाल, मैडम भिकाजी कामा, महात्मा गांधी जी या राजा महेंद्रा प्रताप। एट्थ का आपका सही रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि महात्मा गांधी जी ने जो हमारा ट्राई कलर का फर्स्ट डिज़ाइन था उसे प्रपोज किया था। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो हमारा नेक्स्ट रहेगा, Sarus crane is the state bird of. जो सारस क्रेन है स्टेट बर्ड किसका है? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या वेस्ट बंगाल का। इसका आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि Uttar Pradesh is the correct answer. चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who is the author of the theme song सारे जहां से अच्छा। जो सारे जहां से अच्छा सॉन्ग है उसके ऑथर कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर, बीसी चटर्जी, मौलाना आज़ाद या मोहम्मद इकबाल। इसका आपका जो सही आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि BC Chatterjee is the correct answer, is the author of the theme song सारे जहां से अच्छा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which part of Ashoka pillar, Which part of the Ashoka pillar at the Sarnath has been taken for the national emblem of India? कौन सा पार्ट है जो अशोका पिलर का Sarnath national emblem of India से लिया हुआ है? Capital, complete pillar, central part या बॉटम पोर्शन, कौन से पोर्शन से लिया हुआ है जो सारनाथ है? ठीक है, इसका जो रहेगा आपका option number B complete pillar इसका सही आंसर रहेगा।
चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The national calendar of India is based on, जो नेशनल कैलेंडर है इंडिया का वो किस पे बेस्ड है? विक्रमी संवत, ग्रेगोरियन कैलेंडर, साका इरा या हिजरा। इसका आपका जो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि साका इरा के बेस्ड पे जो हमारा नेशनल कैलेंडर है इंडिया का वो बेस्ड है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Jana Gana Mana the national anthem of India first published under the title of, जो नेशनल एंथम है इंडिया का वो फर्स्ट टाइम किस टाइटल के अंदर पब्लिश्ड हुआ था? मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया, भारतो भाग्यो विधाता, इवनिंग सॉन्ग ऑफ इंडिया या भाग्योदय। इन चार में आपका जो सही आंसर रहेगा इसका क्वेश्चन नंबर आपका थर्टीन का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भारतीय भाग्य विधाता के टाइटल से जो फर्स्ट जनगण मन था वो पब्लिश्ड हुआ था। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The ratio of the width of Indian national flag Indian national flag to its length is, जो रेशो है किसकी लेंथ और विड्थ की इंडियन नेशनल फ्लैग की वो कितनी है? Two is to five, two is to one, one is to two या टू इज टू थ्री। इसका जो आपका सही आंसर रहेगा option number D, two is to three is the ratio of Indian national flag in width and length. Option number D is the correct answer. आप भी साथ साथ में करते रहें और अपना स्कोर बताते रहें आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, और वीडियो को भी अपने फ्रेंडों में जरूर शेयर करें। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। SC population in J and K, J and K में एससी की कितनी पॉपुलेशन है, यानी कि schedule caste population in J and K, इनकी आपने परसेंटेज बतानी है 5.26, 7.38, 8.56 या 10.78। इसका आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी 7.37, 7.38 परसेंटेज जो शेड्यूल कास्ट की है population of Jammu and Kashmir में टोटल पॉपुलेशन में से। ये थे फ्रेंड्स आपके आज के क्वेश्चन और इनकी आंसर की। आपको जो इसकी पीडीएफ होगी उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का। आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके फ्री ऑफ कॉस्ट वहां से सारी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई डाउट कोई सुजेशन होगा कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। इस वीडियो में बस इतना ही।